हलो फ्रेंड्स ये मेरा सिंगोणियम प्लांट है जो एक चोटे चीनी के ये गमला है जिसमें लगा हुआ है और ये बड़ा ही सुन्दर जल रहा है और अच्छे से गरु हो रहा है और इसकी जो पतिया है ये फ्रेंड्स बड़ी बड़ी और ग्रीन कलर की बड़ी ही सुन्दर कलर है इसका और बड़ी ही सुन्दर लगती है ये ये पोधा हम रूम में रख सकते हैं अपने रूम को डेकॉरेट कर सकते हैं और बड़ा ही सुन्दर लगता है ये पोधा और इसको पोधे को चाया की ज जरूरत होती है, इसलिए से हम अंदर रख सकते हैं, और इसकी ये नई leaves निकल रही है, और ये इसके जो पत्ते होते हैं, इनमें ये दो कलर होते हैं, और सारे पत्ते एक जैसे से बड़े-बड़े हो जाते हैं, तो बड़े ही सुन्दर लगते हैं, और फ्रेंट्स ये वाला जो पोधा है, ये कटिंग से लग जाता है, असानी से लग जाता है, ये मैंने कटिंग लगाई थी इसकी, और ये बच्छे से चल रही है, और इसकी जब नई पत्ति निकलेगी, तब मैं इसको एक अलग ही पोट में इसको लगा दूंगी, और ये एक मेरा नया पोधा त्य इस गमले में मैंने ये पोदा लगा रखा है और अच्छे से ये चलता है और बड़ा ही सुन्दर लगता है ये पोदा तो आप भी ये सिंगोनियम प्लांट अपने घर जरूर लगाए और बड़ा सुन्दर लगता है और हर्याली ही हर्याली इसमें दिखती है इसकी यह जो टैनिया होती है इनसे ही आप नए पोत्या कर सकते हैं और बड़े सुन्दर सुन्दर इसके प्लांट होते हैं इसकी विराइटी भी वेसे काफी है और मेरे पास तो यही विराइटी है इसकी और इसके जो पत्तों के कलर होते हैं वो थोड़े थोड़े अलग से ह होते हैं और इसमें मैंने ये जो फ्रेंड्स आपको मेरी वीडियो अच्छे लेगें लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और मेरी वीडियो आप देखते रहिए और एक पोधे से नेक पोधे बन जाते हैं तो आप भी नई पोधे बनाएं और इसकी जो ये मिट्टी है ये मिट्टी मेरी वो टीले वाले मिट्टी है जिसमें पानी ये सोक लेती है और कई दिनों तक पानी और डालने की जरूरत नहीं होती और अच्छे से ये इस मिट्टी में पोधा चलता है तो आप भी ये पोधा लगाए बाई